dragon ball multiverse के universe 4 के अंदर कुछ ऐसी अजीबोगरीब सिचुएशंस क्रिएट होती हैं, जिनकी वजह से majin buu ने सभी जी वॉरियर्स के साथ अपनी यूनिवर्स के अंदर उन सभी चीजों को एब्जॉर्ब कर लिया था, जो majin buu के मैजिक एंड उसकी पावर को इंक्रीज कर सके। लास्ट टाइम बॉबीडी ने अपनी मैजिकल स्पेल के जरिए omni god buu के साथ ऑलमोस्ट सभी प्योर हार्ट वाले वॉरियर्स को बैटल फील्ड से मिलियंस ऑफ किलोमीटर दूर भेज दिया था। और इधर बैटल फील्ड पर उन सभी वॉरियर्स का डेथ बैटल स्टार्ट होता है, जो यहाँ पर एकदम प्योर हार्ट वाले थे। क्योंकि ये डेथ बैटल majin buu की स्टोरी का पोर्शन नहीं है, तो यार अपन इसको नेक्स्ट टाइम वजीटो की डॉटर की स्टोरी में डिस्कस करेंगे। इस टाइम सभी यूनिवर्स के वॉरियर्स बैटल फील्ड को डिटेक्ट करने की कोशिश कर रहे थे, बट यार उन्हें बैटल फील्ड का कोई सिग्नल नहीं मिलता। तो नमेकियन गॉड सजेस्ट करता है कि हम सभी को मिलकर हर एक डायरेक्शन को ठीक ढंग से सर्च करना चाहिए। तो गोटेन एंड ट्रंक्स फ्यूज होकर यहाँ एक पर्टिकुलर डायरेक्शन को सेलेक्ट करते हैं कि तभी majin buu कुछ इस तरह यहाँ पर गोटेंक्स का सर्चिंग पार्टनर बनता है। इस टाइम इवल वजीटा को छोड़कर ऑलमोस्ट सभी वॉरियर्स डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शंस को सर्च करने की कोशिश कर रहे थे। यहाँ पर कुछ इश्यूज के चलते इवल वजीटा का गुड वजीटा से एक भयंकर झगड़ा हो जाता है। तो majin buu कुछ इस अंदाज में यहाँ पर इन दोनों से कहता है कि अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारे लिए एक बैटलफील्ड का जुगाड़ कर सकता हूँ। इधर बैटलफील्ड पर ऑनगोइंग सभी बैटल्स टाइम के साथ धीरे धीरे टोटली ब्रूटल होते जा रहे थे। देन काफी टाइम के बाद omni god buu बबीडी को डिटेक्ट कर लेता है और उसे majin buu कुछ इस अंदाज में यहाँ पर कैप्चर करके उसका मजाक उड़ाना शुरू करता है। इसके बाद majin buu सभी वॉरियर्स को लेकर एक सर्कल क्रिएट करता है और उन्हें अगले मोमेंट में वापस यहाँ बैटलफील्ड पर ले आता है। यहाँ की कंडीशन को देखकर ये सभी वॉरियर्स एकदम शॉक्ड थे, क्योंकि इस टाइम मोस्टली प्योर हार्ट वाले वॉरियर्स लास्ट बैटल्स की वजह से मर चुके थे। क्योंकि इस टाइम बैटलफील्ड पर भयंकर मातम का माहौल छाया हुआ था, तो सभी वॉरियर्स के मूड को ठीक करने के लिए omni god buu यहाँ अपनी मैजिकल पावर्स को यूज करता है और बैटलफील्ड पर रिसेंटली मरे हुए सभी वॉरियर्स को omni god buu एक ही झटके में जिंदा कर देता है। जैसा कि omni god buu पावर के मामले में सुपर पावरफुल था, तो उसके लिए ये कोई बड़ा काम नहीं था। omni god buu की सुपर पावर्स को देखकर इस टाइम ऑलमोस्ट सभी यूनिवर्स के वॉरियर्स वाकई में टोटली शॉक्ड थे। But Namekian god and majin buu को स्पॉटलाइट में देखकर यहाँ पर वजीटो धीरे धीरे इरिटेट होता जा रहा था। ऊब भी इस टाइम majin buu से मैजिक सीखने में इंटरेस्ट दिखाता है, तो majin buu यहाँ पर ऊब को मैजिक सिखाने का प्रॉमिस करता है। इसके बाद क्वार्टर फाइनल के मैच डिसाइड होते हैं, जिनके अंदर majin buu का बैटल उसी वॉरियर के साथ फिक्स होता है जिसने लास्ट टाइम वजीटो को अपनी घटिया ट्रिक के जरिए डिफीट किया था। जैसा कि majin buu एंड मजिशियन का बैटल अभी गोकू एंड वजीटा के बाद था, तो वो majin buu को देखते हुए यहाँ universe 4 के चैम्बर की तरफ जाता है ताकि majin buu उसे मैजिक वगैरह सिखा सके। universe 4 के चैम्बर के अंदर majin buu अपने थ्रोन पर बैठकर ऊब का इंतजार कर रहा था। क्योंकि ऊब किडबू का रीइंकार्नेटेड वर्जन है, तो majin buu ऊब को नो डाउट ट्रेन करता है। बट यार अपन इनके ट्रेनिंग सेशन को स्टोरी के एकदम आखिरी में डिस्कस करेंगे।
गोकू एंड वजीटा के मैचेस के बाद majin Buu एंड वो मजिशियन बैटलफील्ड में आ जाते हैं। क्योंकि इस जादूगर ने लास्ट टाइम वजीटो को डिफीट कर दिया था तो majin Buu इसको बिल्कुल भी हल्के में नहीं लेता। और अगले मोमेंट में majin Buu यहाँ पर मजिशियन पर एक जबरदस्त ब्लास्ट करता है और इस ब्लास्ट के जरिए majin Buu ने उसे डस्ट में कन्वर्ट कर दिया था। क्योंकि मजिशियन इस टाइम बैटलफील्ड से गायब था तो सभी लोग सोच रहे थे कि शायद omni god Buu बैटल को जीत गया है कि तभी कोई बंदा यहाँ पर majin Buu को सील करने वाली स्पेल को कास्ट करता है। That's why majin Buu की बॉडी उसके कंट्रोल से बाहर होकर कुछ इस तरह majin Buu को एक बॉल के अंदर ट्रैप कर देती है। बबीडी इस टाइम बैटलफील्ड पर नहीं था तो सभी लोग सोच रहे थे कि आखिर मैजिकल स्पेल को किसने कास्ट किया। Then वो मजिशियन अपनी डस्ट से एक बार फिर यहाँ किसी डार्क इवल के रूप में अपियर होता है। क्योंकि majin Buu अभी भी अपने ककून के अंदर था तो यहाँ बैटल को एक बार फिर मजिशियन जीत गया था। इसके बाद वजीटो मजिशियन के पास आकर यहाँ पर मजिशियन से कहता है कि आखिर उस स्पेल को किसने लॉन्च किया, जिस पर वो मजिशियन कहता है कि उसे मैंने लॉन्च किया था। इधर majin Buu की बॉल का ये पावर मीटर यहाँ ऑटोमेटिकली मूव होना शुरू हो गया था। Then नमेकियन गॉड चिल्लाते हुए कहता है कि हमें अभी के अभी ग्रैंड सुप्रीम काय को अरेस्ट करके majin Buu को वापस उसके यूनिवर्स में भेजना होगा, क्योंकि नमेकियन गॉड समझ गया था कि ग्रैंड सुप्रीम काय ने कभी बू को कंट्रोल में नहीं रखा। लास्ट टाइम जब majin Buu ने गोटेंक्स को डिफीट किया था, उसके बाद majin Buu के हजारों पार्टिकल्स ने एक्चुअली में उसके ओरिजिनल बॉडी को ज्वाइन किया था। मतलब majin Buu स्टार्टिंग से ही एकदम फ्रीली घूम रहा था। उस टाइम गोकू ने भी कुछ ऐसा ही सिनेरियो नोटिस किया था, बट उसने उस टाइम इस पर कुछ ज्यादा ध्यान नहीं दिया। इसके बाद ग्रैंड सुप्रीम का क्लियर करता है कि नमेकियन गॉड ने अभी जो कुछ कहा वो एकदम ट्रू है। ग्रैंड कायोशन बताता है कि मैं और omni god Majin Buu power and magic के मामले में ऑलमोस्ट इक्वल थे। टूर्नामेंट के स्टार्टिंग से ही हमने यहाँ पर टेलीपैथिकली एक दूसरे से बात करना शुरू कर दिया था और टाइम के साथ हम दोनों नो डाउट काफी क्लोज फ्रेंड्स भी बन गए थे। बट टाइम के साथ जब मुझे majin Buu की ओमनीपोटेंट पावर्स के बारे में पता चला तो मैं समझ गया था कि यहाँ पर majin Buu को हम में से कोई भी वॉरियर नहीं रोक सकता। वो बिना किसी डाउट के पूरे मल्टीवर्स के लिए बहुत ही बड़ा खतरा था। वो पिछले कुछ टाइम से ऑलमोस्ट सभी को मैनिपुलेट करके यहाँ पर सारी की सारी चीजों को कंट्रोल कर रहा था। वो एक ओमनीपोटेंट वॉरियर है तो उससे बैटल करना एकदम पॉइंटलेस था। वो भले ही हमारे अकॉर्डिंग चलने की एक्टिंग कर रहा हो, बट वो ओमनीपोटेंट वॉरियर हमेशा अपने डिसीजंस को ही फॉलो करता है। इधर majin Buu के ककून का ये पावर मीटर यहाँ पर ऑटोमेटिकली ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया था। Then ये वायरस का बंदा अपनी मशीन के जरिए यहाँ पर majin Buu को वापस उसके यूनिवर्स में भेजने की कोशिश करता है, बट यह मशीन भी वर्क नहीं करती, क्योंकि यह मशीन भी इस टाइम ओमनी गॉड majin Buu के कंट्रोल में थी। तो वायरस के लोग majin Buu को स्पेसशिप के जरिए वापस उसके यूनिवर्स में भेजने का डिसीजन लेते हैं कि तभी majin Buu का ककून ओपन होता है और उससे ओमनी गॉड majin Buu यहाँ पर एक बार फिर से एंट्री लेता है। Then majin Buu बताता है कि मैं अपनी इस वाली वीकनेस को आज से काफी टाइम पहले एलिमिनेट कर चुका हूँ। भले ही मैं थोड़ा स्लो था और मैं इस वाले बैटल को हार चुका हूँ, बट अब मैं इस वाले टूर्नामेंट को रिजेक्ट करता हूँ और इसी के पैरेलल में ऐसा ही एक और टूर्नामेंट ओपन करूंगा जहां पर रूल्स एंड रेगुलेशंस एकदम सेम होंगे, बट उसके अंदर केवल गॉड लेवल के फाइटर्स ही एंटर होंगे और इन गॉड लेवल के फाइटर्स में गोहान भी बिना किसी डाउट के इंक्लूडेड होगा। उस टूर्नामेंट के सभी बैटल्स को मैं डिसाइड करूंगा और वहां कोई भी घटिया ट्रैक एकदम बैन होगी। बट ये सुप्रीम का majin buu के आइडिया को टोटली रिजेक्ट कर देता है, जिस पर majin buu इसके पास आकर यहाँ पर कहता है कि तुम्हें डिसीजन लेने का कोई अधिकार नहीं है। गोकू एंड वेजिटो majin buu के आइडिया पर काफी हद तक एग्री थे, क्योंकि वेजिटो ने ब्रोली के अलावा अभी तक यहाँ किसी अच्छे वॉरियर से बैटल नहीं किया था और गोकू वेजिटो से बैटल करना चाहता था, बट यहाँ ज्यादातर लोग majin buu के अगेंस्ट थे। इवन वेजिटो की डॉटर ने यहाँ पर वेजिटो को भी जैसे तैसे majin buu से बैटल करने को कन्विंस कर लिया था। तो majin buu अपने इस अपकमिंग ग्रेट बैटल को लेकर यहाँ कुछ इस तरह अपने आप को प्रिपेयर करता है। बाकी आप इसके बारे में क्या सोचते हैं let me know in comment box. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो यार वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करो एंड अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार वेट किस बात का कर रहे हो, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को ऑन कर लो। बाकी thank you so much for watching and I will see you in the next Dragon Ball video. तब तक के लिए गुड बाय।